दोस्तों इस वीडियो में हम पूछेंगे जीके का पांच बड़े ही मज़ेदार सवाल जो आपके जीवन बनाने में मदद करेगी और अपने साथ साथ एक दूसरे को देखभाल भी कर सकते हैं। तो बगैर टाइम नष्ट किए हुए इस वीडियो को जरूर देखें ध्यान से। सवाल नंबर एक, घर में धूप अगरबत्ती जलाने से क्या क्या फ़ायदा मिलती है घर में? दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें अच्छा जानकारी हमेशा पाने के लिए। दोस्तों इसका सही आंसर है प्रदूषण बाहर निकलता है और ऑक्सीजन जो है अच्छा अच्छा वो घर में प्रवेश करता है तो कोई प्रकार की बीमारी नहीं होती है, यानी कि नकारात्मक ऊर्जा जो है वो बाहर निकलता है और सकारात्मक ऊर्जा जो है वो अंदर आता है, तो कोई प्रकार की बीमारी नहीं होती है, तो बीमारी में पैसा नहीं लगता है। सवाल नंबर दो, दमा या अस्थमा वाले रोगियों को कौन सा चीज़ खाने को नहीं देना चाहिए? दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें अच्छा जानकारी पाने के लिए। दोस्तों इसका सही आंसर है भिंडी की सब्जी। जितना भी ठंडा सामान है, अरवा चावल, बैगन, दही, कांदा, कोहड़ा, बैगन, ये सब चीज़ नहीं देना चाहिए, नहीं तो अस्थमा की बीमारी जोर हो जाएगी। तो जितना भी हम लोग पैसा कमाते हैं वो सब बीमारी में खर्च हो जाती है। दवा खाने की दुकान पे लिखा रहता है दवा खाना, खाना ही दवा है दोस्तों, ये बात आप लोग समझें ध्यान से। सवाल नंबर तीन, जॉन्डिस होने पर क्या करना चाहिए तुरंत? दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें हरदम अच्छा जानकारी और सुंदर जानकारी पाने के लिए। दोस्तों इसका सही आंसर है ज़्यादा मात्रा में गन्ना का रस चूसना चाहिए। जो लोगों को समझिए कि जॉन्डिस हो गई है, यानी गर्मी के कारण होता है, गर्म सामान ज़्यादा खाने के कारण हो जाता है, इसीलिए दोस्तों गन्ना का रस चूसें और सुबह सुबह खूब स्नान करें, जितना भी ठंडा हो सके उतना सामान खाएं। सवाल नंबर चार, आम खाने से क्या क्या फ़ायदा मिलती है शरीर में? दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। अच्छा जानकारी इस चैनल के माध्यम से मिलती है और हमेशा आप तक मिलती रहेगी। दोस्तों इसका सही आंसर है सेहत बनता है, दिमागी कमजोरी दूर होती है और आंतों की जो रेशा है, कभी-कभी ऐसा होता है कि किसी किसी को जॉन्डिस हो जाती है तो आंतों की रेशा जो है वो ख़त्म हो जाता है, तो इसीलिए आम खाने से फिर वापस नया बनता है। दोस्तों सवाल नंबर पाँच, जिस बच्चे को पढ़ने में मन ना लगे तो उसको क्या खिलाना चाहिए? दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें अच्छा जानकारी हमेशा पाने के लिए दोस्तों की अच्छा जानकारी मिलती रहे। दोस्तों इसका सही आंसर है ज़्यादा गाय का दूध उनको देना चाहिए। गाय का दूध में बहुत ज़्यादा विटामिन मिलती है, एक हज़ार से ज़्यादा विटामिन उसमें मिलती है, इसीलिए सर्वोत्तम उत्तम माना गया है गाय का दूध। गाय का दूध बच्चे को ज़रूर पिलाएं, दिमाग बहुत तेज होगा। Thank you दोस्तों।